हुई करणाल के फरीदपूर गाउं के पास रेत की खदान में खुदाई के दौरान शिबलिंग और नंदीगण के साथ कुछ पौराणे के स्तंभीन ले हैं जिसके दर्शन के लिए प्रदेश के मुख्य मंत्री मनोहलाल खटर खुद गाउं फरीदपूर पहुँचे जहां उन्होंने शिबलिंग की पूजा आचना की वहीं गाउं में सीम के आने से ग्रामीनों में भारी उत्सा देखने को मिला प्रदेश के मुख्य मंत्री मनोहलाल खटर फरीदपूर पहुचे जहां उन्होंने शिबलिंग की पूजा की प्रदेश के मुख्य मंत्री मनोहलाल ने कहा फरीदपूर गाउं आज देश और दुनिया की नजरों में आ चुका है पराडिक शिवलिक ये दर्शन और पूजा उनके जीवन का यादगार अफसर है उन्होंने का हजारो साल प्राचीन धरोहर मिलने से इस स्थल का महत्व पहले से जादा बढ़ा है और देश दुनिया के लोग यहां तक कैसे पहुंचे इस पर विचार किया जाएगा जिससे यहां टूरिजम को बढ़ावा मिल सके इसके अलावा यहां के महत्व और आस्था को देखते हुए सरकार आगे काम करेगी महीं सीम ने यहां के जिला उपायुक्त को लाके के रिसर्च के नर्देश भी जारी किये आपको बता दे बीते रवीवार फरीदपूर गाउं के पास रेत की खदान में रेत की खुदाई का काम चल रहा था जहां खुदाई के दोरान शिबलिंग और नंदीगन के साथ कुछ पौराणिक स्थम्भी मिले थे हाला कि कुछ लोग एक गाड़ी में इन सब पौराणिक सामानों को लेकर जर्खी दादरी की तरफ चले गए थे लेकिन गाओं के युवाओं ने गाड़ी का पीछ हकर लोगों से इन सबी सामानों को वापस ले लिया महीं मामने के सूचना मिलने के बाद पौरा तत्व वेभाग की अधिकारी मौके पर पहुँचे और इन सभी पौराणिक वस्तों की जाचकी पौरा तत्व वेभाग की मारे तो खुदाई के दौरान मिली ये मूर्तियां भूचकार में बनी हुई है जब भी खुदाई के दौरान मिली ये टे खुशान काल से संबंदित बताई जा रही है